Hi friends, welcome to my channel. मैं हूं सना और आज मैं आपके साथ ज़ाफ़रानी चिकन कोरमे की रेसिपी शेयर कर रही हूं। ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार बनती है, बहुत ही आसानी से घर पे बनाई जा सकती है। आप इसे दावत में बना सकते हैं या फिर कुछ स्पेशल बनाना है तब आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। ज़ाफ़रानी चिकन कोरमा बनाने के लिए सबसे पहले एक हैवी बॉटम वेसल में आधा कप ऑयल गरम करेंगे और ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसमें चार मीडियम साइज़ के प्याज को स्लाइस करके, बारीक स्लाइस काट करके इसको हम ब्राउन कर लेंगे। प्याज को आप पहले से भी ब्राउन करके रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने चार बड़े साइज़ के प्याज बारीक स्लाइस में काट करके ले लिया है। इसको हमें बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कर लेना है। प्याज हमारी ब्राउन हो चुकी है। इसी स्टेज पे हम इस प्याज को निकाल लेंगे। इससे ज़्यादा ब्राउन करेंगे तो हमारी प्याज जो है थोड़ी सी जल सकती है, तो इसे निकाल लेंगे और ये अपनी हीट में और ज़्यादा ब्राउन हो जाएगी। तो इसको मैं एक प्लेट में फैला के रख देती हूँ निकाल करके। तो प्याज हमारी ब्राउन हो गई है। इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं और बचे हुए ऑयल में हम कुछ साबुत गरम मसाले डालेंगे। इसमें हमने लिए हैं दो हरी इलायची, चार से पाँच लौंग, आधा छोटी चम्मच जीरा, एक बड़ी इलायची और एक टुकड़ा दालचीनी का और दो तीन छोटे छोटे टुकड़े लिए हैं हमने तेज़पात के पत्ते की। तो ये बस सारे मसाले मैं ऐड कर लूँगी इस ऑयल के अंदर और इसे थोड़ा सा चटकने देंगे सारे मसालों को। मसाले हमारे देखिए चटकने लगे हैं। अब इसमें हम डालेंगे दो चुटकी के करीब फूड कलर। फूड कलर ये ऑप्शनल है, बिल्कुल आप डालना चाहें तो डालें, नहीं डालना चाहें तो पूरी तरह से आप स्किप कर सकते हैं। फूड कलर डालने से कलर बहुत अच्छा आता है, इसलिए मैंने इसमें ऐड किया है। फूड कलर डालने के तुरंत बाद ही हम चिकन ऐड कर लेंगे और फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे, जिससे हमारा जो फूड कलर है वो जले ना। तो बस मैंने फ्लेम को लो कर दिया है अभी और चिकन डालने के बाद इसको अच्छी तरह से चलाएंगे। चलाते हुए इसको हाई फ्लेम पे भूनना है। अब हम फ्लेम को हाई कर लेंगे और मीडियम हाई फ्लेम पे हम चिकन को दो तीन मिनट के लिए अच्छी तरीके से भून लेंगे। तीन से चार मिनट हमने चिकन को भुना है। इसके बाद हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। एक चम्मच भर के, जो खाने वाला चम्मच होता है उसे भर करके हम ऐड कर लेंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए चलाते हुए भून लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट भी अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिया है दो चम्मच भर के धनिया पाउडर। इसके बाद लिया है हमने ये तीखा वाला लाल मिर्च का पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर एक एक चम्मच, आधा छोटी चम्मच मैंने लिया है हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लिया है मैंने भुने हुए जीरे का पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डाल लेंगे। मैंने यहाँ पे एक छोटी चम्मच नमक डाला है। अच्छी तरीके से मसालों को चलाते हुए भून लेंगे एक मिनट के लिए।
मसाले भी हमारे भुन चुके हैं। अब इसमें हम दही ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे आधा कप दही लिया है, जिसमें से वन फोर्थ कप दही मैं अभी ऐड कर रही हूँ और वन फोर्थ कप दही हम बाद में ऐड करेंगे। तो वन फोर्थ कप दही मैंने यहाँ पे डाल लिया है। अब इसको चलाते हुए थोड़ा सा भून लेंगे। दही डालने के बाद एकदम से चलाना है आपको अच्छी तरीके से और मीडियम हाई फ्लेम पे इसको भून लेना है एक से दो मिनट के लिए। अब हम इसे सात से आठ मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे, बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पे, जिससे हमारा चिकन जो है अच्छे से गल जाएगा और दही का पानी जो है उसी के अंदर ये अच्छे से पक के तैयार होगा। तो जब तक हमारा चिकन पक रहा है, मैंने यहाँ पे फ्राई की हुई प्याज ले ली है। एक मुट्ठी मैंने इसमें चिरौंजी, एक मुट्ठी काजू और वन फोर्थ कप दही डाल करके मैंने बारीक इसको पीस लिया है। सात से आठ मिनट हो गए हैं, चिकन हमारा अच्छे तरीके से टेंडर हो गया है, बहुत अच्छे से पक के तैयार हो गया है। अब इसमें हम प्याज, काजू और दही की पेस्ट को ऐड कर लेंगे। आप चाहें तो चिरौंजी की जगह पे जो खरबूजे के बीज होते हैं, मेलन सीड्स, वो ऐड कर सकते हैं या फिर काजू ऐड कर सकते हैं खाली, बादाम भी आप छील करके वो ऐड कर सकते हैं। तो जो चीज़ आपके पास अवेलेबल हो वो आप इसमें ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। इससे हमारी ग्रेवी थोड़ी सी रिच बनती है, बिल्कुल होटल के जैसी। तो बस ये मैंने ऐड कर दिया है और मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी डाल के सारा मसाला अच्छी तरीके से निकाल लेंगे और वो थोड़ा सा पानी इसके अंदर डाल देंगे। अच्छी तरीके से चलाते हुए इसको भूनेंगे। तो इसको एक मिनट के लिए चलाते हुए मिक्स करते हुए भून लेना है, बस ज़्यादा नहीं भूनना है इसे, क्योंकि हमारी सारी चीज़ें जो है अच्छी तरीके से पक चुकी हैं। तो अब इसमें हम पानी डालेंगे, क्योंकि हमें चिकन को थोड़ा सा और गलाना है और हमने इसके अंदर जो काजू और चिरौंजी डाली है उसकी वजह से इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालना पड़ेगा, क्योंकि ये नीचे जो है तले में लग सकता है। तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है, वन फोर्थ कप। इसे हमें चार से पाँच मिनट और पकाना है। अब इसमें हम जाफ़रान ऐड कर लेंगे। यहाँ पे मैंने जाफ़रान के कुछ धागे लिए हैं, केसर के कुछ धागे लिए हैं और इसको मैंने पानी में भिगो करके रख दिया था। गर्म पानी में मैंने इसको भिगोया है। इससे बहुत ही अच्छी खुशबू ऐड हो जाती है कौरमे में और बहुत ही अच्छा कलर हो जाता है। तो ये ऐड कर लिया। इसके बाद हम इसको ढक करके चार से पाँच मिनट पका लेंगे। चार से पाँच मिनट मैंने कौरमे को पका लिया है और ये हमारा कोरमा बन के रेडी है। एक बार चला लेते हैं इसको और अब इसमें लास्ट में हम डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे लिया है ये गरम मसाला पाउडर, आधा छोटी चम्मच ये इसके ऊपर डाल देंगे और अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर देंगे। कुछ हम इसमें केवड़ा वाटर की ड्रॉप्स डाल देंगे, तीन चार ड्रॉप इसमें डालेंगे। इससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर इसके अंदर ऐड हो जाता है, बहुत ही अच्छी खुशबू ऐड हो जाती है और हमारा जो कोरमा है बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल लगता है। एक बार अच्छी तरीके से चला देंगे। चलाने के बाद हम इसे चार से पाँच मिनट इसी तरीके से ढक के छोड़ देंगे और उसके बाद हम इसे डिश आउट करेंगे। तो ये देखिए ग्रेवी जो है इसकी बिल्कुल इसी तरह की होनी चाहिए। आप चाहें तो ग्रेवी को थोड़ा बहुत पतला कर सकते हैं या फिर आप इसी तरीके का इसे रख सकते हैं।
पाँच मिनट मैंने इसे ढक करके छोड़ दिया था। हमारा जाफ़रानी कोरमा बनके रेडी है। आप इसे नान के साथ, रोटी के साथ सर्व करें, राइस के साथ सर्व करें। बहुत ही मज़ेदार ये बनती है रेसिपी। आप इसे पार्टी में बना सकते हैं, दावत में बना सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को बनाएं, अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें।